Hello friends, I am Doctor Farhat Banu, Associate Professor in Botany, Government Meera Girls College, Udaipur. Ecological factors के तहत आज हम Topographic Factors को पढ़ेंगे। टोपोग्राफी यानी study of shape and features of land surfaces, ज़मीन की सतह की आकार, संरचना, आकृति और उसके गुणों को यदि हम देखें तो वो टोपोग्राफी है। Topographic Factors जो हैं वो अप्रत्यक्ष कारक हैं। उसका कारण ये है कि ये जलवायुवीय कारकों को इन्फ्लुएंस करते हैं, प्रभावित करते हैं और ख़ास तौर पे जो जलवायुवीय कारक हैं जो प्रभावित होते हैं वो हैं तापमान, लाइट, वर्षण। वर्षण का मतलब वर्षा भी हो सकती है और वहाँ मतलब रेनफॉल भी हो सकती है और स्नोफॉल भी हो सकती है या अन्य रूपों में भी बारिश हो सकती है। नमी और विंड। माउंटेनस एरियाज़ में यदि हम टोपोग्राफी देखें तो हम तीन मुख्य फीचर्स को पढ़ेंगे, एल्टीट्यूड, डायरेक्शन ऑफ स्लोप और ग्रेडियंट ऑफ स्लोप। सबसे पहले एल्टीट्यूड को देखें। जब हम नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं पहाड़ पर, हाई एलिवेशन की तरफ यदि हम जाते हैं तो हम देखेंगे कि क्लाइमेटिक फैक्टर्स में तापमान कम हो जाता है और यदि तापमान कम हो जाएगा तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी और जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तब संघनन होगा और बारिश हो जाएगी। तो पहाड़ों पर बारिश ज़्यादा होती है। एयर प्रेशर पहाड़ों के ऊपर चढ़ने पर कम होता है। लाइट इंटेंसिटी बढ़ती है, सीधा सूरज चमकता है और विंड भी यदि देखें तो वो भी प्रभाव डालती है माउंटेन्स पर। ख़ास तौर पे माउंटेन्स पर विंड, माउंटेन्स तय करते हैं उसकी दिशा को। माउंटेन्स के कारण वो सब तरफ फैलती है। माउंटेन्स से जो हवाएँ चलती हैं वो वैली की तरफ आती हैं और वैली से जो हवाएँ होती हैं वो ऊपर उठती हैं। अब माउंटेन्स की दिशा की बात करें तो जब समुद्र से मॉइस्ट हवाएँ, नमी ली हुई हवाएँ जब ऊपर उठती हैं तो माउंटेन पर एक सर्टेन ऊंचाई पर जाकर के वो संघनित हो जाती हैं, कंडेंस हो जाती हैं और कंडेंसेशन के कारण बारिश हो जाती है। तो माउंटेन्स पर ऊंचाई पर जाकर के बारिश होती है, लेकिन ये बारिश एक निश्चित दिशा में होगी, और उस निश्चित जो दिशा है उसे हम विंडवर्ड साइड कहेंगे। वहाँ रेनफॉल अच्छी होगी और उसके कारण से वेजिटेशन वहाँ अच्छी होगी। लेकिन जब दूसरी साइड में हवाएँ उतरेंगी तो वो अपनी मॉइस्चर को, अपनी नमी को खो चुकी होंगी, इसलिए वहाँ बारिश के संभावना कम रहती है। उस साइड को लीवर्ड साइड या रेन शेडो एरिया कहते हैं। वहाँ स्कैंटी और पुअर प्रकार की वेजिटेशन होती है, कम वेजिटेशन होती है वहाँ पर। इसका एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं कि आउटर हिमालयाज़, जिसमें आ, हमें बारिश ज़्यादा मिलेगी, जबकि क्योंकि टकरा करके मॉइस्ट हवाएँ वहाँ बारिश कर देती हैं, जबकि हम जब मिडिल और इनर हिमालयाज़ की तरफ जाते हैं तो वहाँ सूखी हवाएँ ज़्यादा चलती हैं। राजस्थान में भी हम ये देख सकते हैं कि जो हवाएँ ओशन से उठ कर के आती हैं, which are laden with water vapour, वो जा कर के ईस्टर्न साइड में हिमालय अरावलीज के टकरा कर बारिश कर देती हैं, तो उस साइड में फिर भी बेहतर बारिश होती है, जबकि जो वेस्टर्न साइड है वो ज़्यादा सूखा होता है। ग्रेडियंट ऑफ स्लोप, यानी यदि हम पहाड़ पर चढ़ते हैं तो ये देखना होता है कि हम कितना किलोमीटर आगे बढ़ने पर हम कितनी ऊंचाई पर आए हैं, यही दरअसल ग्रेडियंट है। यानी स्लोप जो है वो बहुत खड़ा भी हो सकता है, स्टीप भी हो सकता है, खड़ा पहाड़ भी हो सकता है, और स्लोप जो है वो जेंटल भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। अगर पहाड़ खड़ा है तो नेचुरली वहाँ जो बरसात होगी उसका पानी रन ऑफ वाटर सीधा नीचे आएगा, और वो केवल रन ऑफ वाटर ही नहीं होगा, वो अपने साथ सॉइल को, मिट्टी को काट कर लाएगा, इसलिए सॉइल वहाँ शैलो हो जाएगी, कम गहरी हो जाएगी और इनफर्टाइल हो जाएगी, क्योंकि फर्टाइल सॉइल जो है वो धीरे धीरे नीचे की तरफ आ जाएगी। इस प्रकार वहाँ वेजिटेशन कम होगी। एक बात और हम देखते हैं कि नदर्न हेमिस्फेयर में जो नदर्न स्लोप्स हैं वो ज़्यादा ग्रीन हैं, जबकि सदर्न जो स्लोप्स हैं वो ज़्यादा ज़ीरोफिटिक हैं। अब जो जेंटल स्लोप्स हैं वहाँ पानी भी ठहरता है थोड़ा और मिट्टी भी वहाँ ठहरती है, इस कारण वहाँ बेहतर वेजिटेशन देखी जा सकती है। तो इस प्रकार हम यदि देखते हैं तो माउंटेन्स पर जो रीजनल क्लाइमेट है, वो कई प्रकार से प्रभावित होता है। जैसे वर्षण का जो पैटर्न है, वो बदल जाता है माउंटेन्स के साथ। उसके अलावा अन्य फैक्टर्स भी प्रभावित होते हैं, एयर भी प्रभावित होगी, हवा भी, और वो प्रभाव जो है वो दिशा पर भी निर्भर करेगा और स्लोप पर भी निर्भर करेगा। तो माउंटेन कंट्रीज़ में, माउंटेनियस कंट्रीज़ में जिस प्रकार का हम एल्टीट्यूडनल ग्रेडियंट देखते हैं वो लगभग उसी प्रकार का होता है जैसा कि हम अक्षांशीय ग्रेडियंट देखते हैं। जब हम लो अक्षांश से, भूमध्य रेखा से पोल्स की तरफ जाते हैं तो जिस प्रकार के बदलाव क्लाइमेटिक फैक्टर्स में आते हैं, लगभग उसी प्रकार के बदलाव यहाँ देखे जा सकते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल लें जो कि थंब रूल कहता है कि यदि पहाड़ पर 300 मीटर चढ़ेंगे तो डेढ़ से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान गिरेगा। आज बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।